आज हम जानेंगे स्थानांग सूत्र आगम में वर्णित 25 क्रियाओं के बारे में जिनके कारण प्रतिक्षण कर्मों का बंध होता रहता है। पहली क्रिया है कायिकी, यानी शरीर आदि प्रमत्त योगों के व्यापार से होने वाली हलन चलन आदि क्रियाएं। दूसरी है आदिकर्णिकी, यानी चाकू, छुरी, तलवार, कुदाल आदि शस्त्रों से होने वाली क्रिया। तीसरी है पारितापनिकी, यानी किसी को मार पीट कर या कठोर वचन कहकर दुख पहुंचाने से होने वाली क्रिया। चौथी है प्राद्वेषिकी, यानी द्वेष, ईर्ष्या, मत्सरता या जलन से होने वाली या लगने वाली क्रिया। पांचवी है प्राणातिपातिकी क्रिया, यानी प्राणों का नाश करने से लगने वाली क्रिया। छठी है आरंभिकी क्रिया, यानी छह काय के जीवों का आरंभ समारंभ करने से लगने वाली क्रिया। सातवीं है परिग्रही की क्रिया, यानी कुटुंब, परिवार, दास, दासी, धन, धान्य आदि के प्रति ममत्व भाव के अपनाने से लगने वाली क्रिया। आठवीं है माया प्रत्यया क्रिया, यानी छल कपट से लगने वाली क्रिया। नौवीं है अप्रत्याख्यान प्रत्यया, यानी पचखान नहीं करने से लगने वाली क्रिया, यानी कोई भी व्रत नियम नहीं धारण करने से। दसवीं है मिथ्या दर्शन प्रत्यया, यानी कुदेव, कुगुरु, कुधर्म पर श्रद्धा रखने से लगने वाली पाप क्रिया। ग्यारहवा है दृष्टिजा क्रिया, यानी देखने पर राग द्वेष आदि करने से लगने वाली क्रिया। बारहवीं है स्पर्शजा, यानी स्पर्श से राग द्वेष आदि करने से लगने वाली क्रिया। तेरहवीं है प्रातीत्यकी क्रिया, यानी जीव और अजीव के आश्रय से उत्पन्न राग द्वेष से लगने वाली क्रिया। चौदहवीं है सामंतोपाति की क्रिया, जीव और अजीव वस्तुओं के संग्रह करने पर प्रशंसा करने से हर्षित होना और उनकी निंदा से दुखी होने से लगने वाली क्रिया। पंद्रहवीं है स्वहस्ती की क्रिया, यानी अपने हाथ से मारने पीटने आदि से लगने वाली क्रिया। सोलहवीं है नई सृष्टि की क्रिया, यानी किसी वस्तु को फेंकने से लगने वाली क्रिया। सत्रहवीं है आज्ञापनी की क्रिया, यानी दूसरों को आज्ञा देने से लगने वाली क्रिया। उन्नीसवीं है अनाभोग प्रत्यया क्रिया, अनजाने में लगने वाली क्रिया है अनाभोग प्रत्यया क्रिया।
अठारहवीं क्रिया है वैदारणी की क्रिया, यानी चीरने, फाड़ने या बुरे विचार करने से लगने वाली क्रिया। बीसवीं है अनवकांक्षा प्रत्यया, यानी हित अहित की उपेक्षा से लगने वाली क्रिया। इक्कीसवीं है प्रेम प्रत्यया, यानी राग से लगने वाली क्रिया, अर्थात माया और लोभ से लगने वाली क्रिया। बाईसवीं है द्वेष प्रत्यया, यानी क्रोध और मान से लगने वाली क्रिया। तेईसवीं है प्रयोगिकी क्रिया, यानी मन, वचन और काया का दुरुपयोग करने से लगने वाली क्रिया। चौबीसवीं है सामुदायिकी क्रिया, यानी बहुत से लोग मिलकर एक साथ अच्छा बुरा देखने करने से लगने वाली क्रिया। पच्चीसवीं है ईर्यापथी की क्रिया, यानी कषाय रहित जीवों को योग मात्र से लगने वाली क्रिया। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी 25 क्रियाओं की। कितने लोग अपने दिन प्रतिदिन के जीवन में इन 25 क्रियाओं के प्रति जागरूक रहते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।